हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में अब हम लोग देखेंगे डिजिटल सर्किट्स में ही बेसिकली डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स का लॉजिक गेट को हम लोगों ने पिछले क्लास में देखा था। और आज के इस वीडियोस में पहले का पाँच मिनट में हम लोग रिवीजन कर लेते हैं फटाफट से जो भी चीज़ों को हम लोगों ने पिछले क्लास में पढ़ा था। इसके बाद आज हम लोग पढ़ेंगे डी मॉर्गन्स थ्योरम के बारे में, जानेंगे एकदम बेसिक से जैसे हम लोग जानते हैं हर चीज़ों को। तो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में लॉजिक लॉजिक गेट को समझे थे। लॉजिक गेट क्या होता है खुद से प्रश्न पूछिए, इसका आंसर भी सोचिए। लॉजिक गेट एक तरह का सिस्टम है जो कि वो बेसिकली एक तरह का सर्किट है जो कि वो उसमें हम लोग इनपुट बहुत सारा दे सकते हैं, या एक दो तीन चार पाँच जितना भी इनपुट हो सकता है दे सकते हैं, लेकिन आउटपुट केवल एक और एक एक ही निकलता था आउटपुट। इसके बाद तर्क द्वार के बारे में देखते हैं कि मतलब वही चीज़ें हैं, लॉजिकल गेट को ही हम लोग हिंदी में, लॉजिक गेट को ही हिंदी में कहते हैं तर्क द्वार। क्या कहते हैं बेसिकली तर्क द्वार कहते हैं। अब आगे मूव करते हैं यहाँ पर चीज़ों को लेकर के हम लोग कि ये तर्क द्वार हो गया। इसके बाद यहीं पर मैं बताया था कि इसमें एक से अधिक इनपुट हो सकता है और देखा था हम लोगों ने टाइप्स को। इसके बाद बेसिक लॉजिक गेट जो होता है वो बेसिकली तीन टाइप के बेसिक लॉजिक गेट होते हैं। कौन कौन से? And logic gate, or logic gate, not logic gate. याद रखिएगा इसको बेसिक लॉजिक गेट कहते हैं। और क्यों कहते हैं बेसिक लॉजिक गेट, ये भी मैंने बताया था पिछले क्लास में, क्योंकि इस तीनों लॉजिक गेट के मदद से हम लोग किसी भी तरह के एक्सप्रेशन को, बुलियन एक्सप्रेशन को हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं, दिखा सकते हैं, राइट, इस वजह से। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि इसके अलावा कौन सा लॉजिक गेट होता है। तो यहाँ पर जो है फिर वो तो तीन लॉजिक गेट हो गया जिसको बेसिक लॉजिक गेट बोलते हैं। इसके बाद ये दोनों जो होता है ये होता है यूनिवर्सल लॉजिक गेट। कौन सा लॉजिक गेट? इसको बोलते हैं यूनिवर्सल लॉजिक गेट। कौन सा logic gate? Universal logic gate. और ये जो लास्ट में बचा हुआ है दो ठो, इसको कहते हैं हम लोग स्पेशल पर्पस लॉजिक गेट। क्या कहते हैं? Special purpose, special purpose logic gate. कल भी मैंने बताया था ये चीजों को क्लासेस में, ठीक है, उम्मीद है आप सभी को याद होगा। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं आज के इस क्लास में, फिर एक्स और गेट और एक्स नॉर गेट को फिर से एक बार एक्सप्लेन कर देते हैं। कुछ बच्चों को डाउट रह गया था कल के क्लासेस में, तो देख लेते हैं एक्स नॉर गेट और एक्स एक्स और गेट और एक्स नॉर गेट क्या है, क्लियरली समझते हैं। तो एक एक करके ये सब तो डायग्राम था, एक बार रिवीजन कर लेते हैं। इसके बाद आज की क्लास में हम लोग समझेंगे एक्स और गेट को और एक्स नॉर गेट को क्लियरली। तो बेसिकली यहाँ पर जो है आपका एंड गेट है, ये कौन सा गेट है? ये एंड गेट था जिसमें कि हम लोगों ने इनपुट आउटपुट को डालने के लिए सीख लिया था, तो ये एक प्रकार का गेट था। इसके बाद ये और गेट था जिसको कि आप देख पा रहे हैं, इसका बुलियन एक्सप्रेशंस क्या था, तो याद रखिएगा सभी का और गेट का boolean expression A plus B, and gate का boolean expression A into B output में, अगर मैं एंड गेट और गेट और एक तो बच जाता है नॉट गेट. तो ये तीनों चीजों का बुलियन एक्सप्रेशंस भी अच्छे से याद रखिएगा। तो फटाफट से अभी आप लोग जो है अपने कॉपी में अभी वीडियोस में जो है बेसिकली रुकिए, मैं टाइम दे रहा हूं, आप लोग अपने कॉपी में बिना देखे दूसरे पेज में, वैसा पेज में जहां पर कि आपका कुछ भी लिखा हुआ नहीं है, उसमें आप लोग अभी जो है अपने मन से जितना याद है एंड गेट, नॉर गेट और नॉट गेट, ये तीनों का बुलियन एक्सप्रेशन लिखिए और सिंबॉलिक डायग्राम बनाइए। अभी अभी जल्दी करिए फटाफट से, याद है कि नहीं है कितनों को, जल्दी से करिए, मैं वेट कर रहा हूं, देखता हूं मैं जल्दी से। चलिए, और उम्मीद करते हैं लिख लिए होंगे। एंड गेट का क्या होता है, A into B. NOR gate का क्या होता है, बेसिकली आपका नॉर गेट का यहाँ पर और गेट है, एंड गेट, अच्छा नॉर गेट को नहीं देना था, यहाँ पर एंड गेट और गेट देना था, राइट, एंड गेट और और गेट, ओके कोई बात नहीं, फटाफट से देखिएगा। यहाँ पर और गेट, और गेट का क्या होता है, ए प्लस बी होता है। नॉट गेट का क्या होता है, ए कॉम्प्लीमेंट हो जाता है अगर इनपुट हम लोग एक ही डाल सकते हैं इसमें चूंकि, ठीक है। यहाँ तक क्लियरली आप लोगों को स्पष्ट रूप से समझ में आ गया। तो बेसिक लॉजिक गेट, इसका नॉट गेट का सिंबल होता है ए, यहाँ पर नॉट लगा रहता है। इस नॉट को मैंने कल बताया था इन्वर्जन कहते हैं, और इन्वर्जन का हिंदी मतलब होता है विपरीत, उल्टा। उल्टा का मतलब होता है कि अगर हम लोग इनपुट जीरो देंगे तो आउटपुट वन आएगा, अगर इनपुट वन देंगे तो आउटपुट जीरो आएगा। बस यही दो कंडीशन है यहाँ पे, राइट। ये चीज़ों को हम लोगों ने पिछले क्लास में देखा था। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं चीज़ों को, राइट। तो जो है यहाँ पर यूनिवर्सल लॉजिक गेट के रूप में हम लोग ने बेसिकली दो गेट को देखा था, कौन कौन सा, नॉर गेट और ये जो है आपका यूनिवर्सल लॉजिक गेट है, नॉर गेट। अब नॉर गेट किस चीज से बना हुआ होता था, बताइए जल्दी से फटाफट से। नॉर गेट ये जो है बेसिकली आपका not gate plus OR gate से बना हुआ होता था। किससे, not gate plus OR gate से। और और गेट का symbolic representation A plus B और नॉट का होता है ए कॉम्प्लीमेंट। दैट मीन्स क्या कि नॉर गेट का अगर दोनों को कंबाइन कर देंगे तो बन जाएगा ए प्लस बी पर होल कॉम्प्लीमेंट। तो ये जो होता है नॉर गेट का। इसी तरह से नैंड गेट की बात करें तो ये नॉट गेट प्लस में एंड गेट से मिल करके बना हुआ होता है। तो इसको, इसका symbolic रिप्रेजेंटेशन एंड गेट का होता है ए इंटू बी और नॉट गेट का कॉम्प्लीमेंट, इसके ऊपर कॉम्प्लीमेंट दे देंगे तो ये बन गया आपका नैंड गेट का। अब आते हैं एक्स और गेट और एक्स नॉर गेट को हम लोग समझते हैं थोड़ा सा डिटेल में, क्योंकि कल के क्लासेस में किसी बच्चों को डाउट रह गया था तो उसको हम लोग क्लियर करेंगे। बार बार मैं रिपीट कर रहा हूँ एक ही चीज़ों को, लेकिन देखिए नैंड गेट का यहाँ पर फिर सिंबल है वही चीज़ों को जैसे कि मैंने बताया नैंड गेट जो है वो नॉट गेट प्लस में एंड गेट से मिलकर के बना हुआ होता है। नॉट गेट का सिंबल जानते ही हैं, ये कॉम्प्लीमेंट नॉट गेट की वजह से आता है, एंड गेट का होता है ए इंटू बी आउटपुट। आगे बढ़ते हैं हम लोग देखते हैं नॉर गेट। नॉर गेट जो है दो गेट से मिलकर बना हुआ होता है, कौन कौन सा, एक होता है आपका नॉट गेट और प्लस में और गेट, दो गेट से मिलकर बनता है क्या चीज़ है, नॉर गेट। और नॉर गेट में बेसिकली दो इनपुट दे रहे हैं हम लोग यहाँ पर, तो आउटपुट में क्या आ रहा है, यहाँ पे नॉट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं हम लोग ऐसे, और इसको हम लोग चाहें तो कुछ इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, है ना, इस तरह से भी हम लोग आउट इनपुट दे करके रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि एक इनपुट दो इनपुट जा रहा है, यहाँ पे नॉट गेट लगा हुआ है और यहाँ आउटपुट में हम लोगों को क्या मिल रहा है, ए प्लस बी पर कॉम्प्लीमेंट मिल रहा है, राइट। ये चीज़ों को याद रखना है। चलिए तो अब आते हैं एक्स और गेट पे, इसको थोड़ा सा क्लियरली अच्छे से स्पष्ट कर देते हैं ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए यहाँ पे जो आपका एक्स और गेट है इसका बुलियन एक्सप्रेशन होता है वाई प्लस साइन दे देते हैं और इसको राउंड कर देते हैं। अब किसी बच्चों का डाउट था कि सर इसको पढ़ते क्या हैं, इसको बेसिकली हम लोग पढ़ते हैं एक्स और, क्या पढ़ते हैं, एक्स और पढ़ते हैं। और ये बेसिकली सिंबल है एक्सक्लूसिव का, किसका सिंबल है, एक्सक्लूसिव का, तो इसको क्या बोलेंगे, एक्सक्लूसिव, ठीक है, यानी कि A Y is equal to X A exclusive B रहेगा, तो ऐसे करके, है ना, ऐसे करके समझते हैं इसको। और अच्छा से हम लोग खोल करके भी अच्छे से समझा सकते हैं इसको। तो चलिए एक नज़र हम लोग हम लोग डालते हैं इसको, अच्छे से थोड़ा सा समझते हैं। तो अगर आप लोग चाहते हैं बेसिकली तो यहाँ पर एक्स और गेट को बेसिकली मैं बताना चाहता हूँ, आप लोग कमेंट कर सकते हैं, कमेंट भी मैं देख रहा हूँ अगर किसी तरह का कोई किसी को भी दिक्कत आ रहा है तो। तो यहाँ पर जो है मैं इरेज करता हूँ और इसको थोड़ा सा अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ, राइट। तो आप लोग कॉपी में भी नोट करते चलेंगे कि पॉइंट्स जो रहेंगे। तो यहाँ पर जो है एक्सक्लूसिव और गेट को, और गेट जो है एक्सक्लूसिव और गेट, इसी को हम लोग एक्सक्लूसिव और गेट भी पढ़ते हैं। एक्स का मतलब होता है एक्सक्लूसिव, क्या होता है, एक्सक्लूसिव कहते हैं इसको, exclusive OR gate, exclusive OR gate, ये हो गया। अब इसको जो है ना हम लोग रिप्रेजेंट जो करते हैं, इसका सिंबॉलिक डायग्राम तो ये है, है ना, तो लेकिन इसका आउटपुट जो निकलता है y is equal to A B पर complement plus A complement B, A complement B क्या रहता है, ए कॉम्प्लीमेंट बी, दोनों के बीच में इनटू रहता है basically, A into B, B पे कॉम्प्लीमेंट पहला स्टेप में, दूसरा स्टेप में ए पर कॉम्प्लीमेंट, इस तरह से। अब इसी चीज को जब कंबाइन कर देंगे, जोड़ देते हैं हम लोग, तो लिखते हैं ए प्लस ये एक्सॉर लगा देते हैं और बी बनता है। तो बेसिकली आपको याद रखना है कि एक्सक्लूसिव के साथ हम लोगों ने और गेट को जोड़ दिया, तो ये जो एक अलग सा लाइन जैसा सिंबल है ये एक्सक्लूसिव को रिप्रेजेंट करता है, और उसमें मैंने सिंपल सा एक क्या कर दिया है, और गेट को लगा दिया है। और गेट का तो सिंबल यही होता है जो आपका ब्लैक कलर से बना हुआ है अभी ये वाला। तो ये हम लोगों ने क्या किया, इस तरह से एक्सक्लूसिव लगा करके उसमें और गेट लगा लिया, तो वो बन गया एक्सक्लूसिव और गेट, राइट। तो इसका जो आउटपुट होता है वो इस तरह के फॉर्मेट में या इस तरह के फॉर्मेट में है ना। ये इसी का ओपन, मतलब इसको अच्छे से खोलेंगे तो आप इस तरह से दिखेगा, ए इंटू बी पर complement plus A complement into B, right. अच्छे से समझ लीजिएगा इसको। अब देखिए क्या है ना कि इसमें हम लोग इनपुट ए पर अगर इनपुट हम लोग जीरो दे रहे हैं और बी पर भी इनपुट जीरो दे रहे हैं, यानी कि इस पर भी इनपुट जीरो, इस पर भी इनपुट जीरो, तो आउटपुट जो आएगा वो जीरो ही आएगा। क्या? क्योंकि मैंने पिछले क्लास में बताया था कि अगर इनपुट सेम रहेगा, अगर इनपुट सेम रहेगा चाहे वन रहे या जी, जीरो रहे, तो आउटपुट जो आएगा इसमें जीरो आएगा। अगर इनपुट सेम रहेगा चाहे वन रहे या जीरो, तो आउटपुट आएगा हमारा जीरो। ये याद रखना है कि एक्सक्लूसिव और में या कि एक्स, एक्स और गेट में हम लोगों का क्या कंडीशन है कि अगर इनपुट हुआ सेम तो आउटपुट होगा जीरो, ऐसे करके याद रखना है। इसके बाद यहां पर देखिए अगर इनपुट हुआ डिफरेंट, ए इनपुट वन दे रहे हैं और बी इनपुट जीरो दे रहे हैं, तो आउटपुट होगा वन। तो क्या स्टेटमेंट याद रखना है यहां से कि अगर इनपुट हुआ डिफरेंट तो आउटपुट आएगा वन, और अगर इनपुट हुआ सेम तो आउटपुट आएगा जीरो, ऐसे करके याद रखना है, राइट। और एक्स नॉर गेट जो है, ये तो एक्स और गेट है, एक्स नॉर गेट जो है जस्ट इसी का उल्टा है, है ना। इसमें क्या समझना पड़ा हमको, याद रखना पड़ा कि अगर इनपुट रहेगा सेम तो आउटपुट होगा क्या, जीरो। अगर इनपुट रहेगा डिफरेंट तो आउटपुट होगा वन, ऐसे करके याद रखना है इसको। चलिए अब उम्मीद करते हैं इसका क्लियर हो गया होगा। अच्छा, इसके बाद आते हैं हम लोग एक्स और गेट कैसे बनता है, ये सब चीजें उतना एक्सप्लेन नीड नहीं है, बट मैंने कल किया ही था तो उतना दिक्कत नहीं होगा। इसके बाद आते हैं एक्स नॉर गेट क्या होता है, इसको समझते हैं। तो एक्स नॉर गेट जो है बेसिकली इसको हम लोग रिप्रेजेंट जो करेंगे वो कैसे करते हैं, तो यहाँ पर आ, उसी का जस्ट उल्टा है। यहाँ पर क्या होता है ना, बेसिकली एक्स और गेट है और यहाँ पे नॉर गेट है, तो बेसिकली यहाँ पर क्या हो जाता है, नॉट गेट लग जाता है। क्या लग जाता है यहाँ पे, नॉट एक्स्ट्रा लग जाता है इसके ऊपर, नॉट गेट, यानी कि एक्सक्लूसिव, एक्सक्लूसिव, नॉट गेट और और गेट, तीन गो गेट का कॉम्बिनेशन कर दिया गया यहाँ पे। तो यहाँ पर ये तो आप जानते ही हैं कि नॉर्मली एक्सक्लूसिव का सिंबल है, अब प्लस यहाँ पर लगा दिया गया क्या चीजें, पहला चीजें तो क्या, पहला चीजें क्या, नॉट गेट लगा दिया गया यहाँ पे, जो कि ये सिंबल इन्वर्जन को रिप्रेजेंट करता है। अब प्लस ये क्या है आपका, और गेट है। ये जो सिंबल होता है किसका होता है, और गेट का होता है। अगर इसी में हम लोग यहाँ पे नॉट लगा देंगे तो इसका मतलब क्या, इसका मतलब कि नॉट गेट भी है इसमें, तो यहाँ पर नॉट गेट, दैट मीन्स उसका रिजल्ट में आता था कि हम लोग जोड़ देते थे और उसको सर्किल कर देते थे तो बी, किसका, एक्स और गेट के केस में। लेकिन एक्स नॉर गेट में, एक्स नॉर गेट के केस में उसके ऊपर क्या आ जाता है, ये प्राइम आ जाता है, या कह लीजिए इसको कॉम्प्लीमेंट आ जाता है, या बार आ जाता है। इसका ये, इसके होने की वजह से वैल्यू जो होता है वो जीरो हो जाता है, उल्टा हो जाता है जो भी रहता है इनपुट में। समझ में आ गया? तो डिफरेंस क्या है एक्स और में और एक्स नॉर में, कि सिंपल में ए एक्स नॉर बी होता है, ए एक्स और बी होता है, उसके ऊपर सिर्फ कॉम्प्लीमेंट आ गया एक्स नॉर पे, और एक्स और पे कॉम्प्लीमेंट नहीं रहता है। यहाँ तक चीजें स्पष्ट रूप से क्लियर हो गई, क्लियरली बताइए आप लोग कमेंट सेक्शंस में, राइट। और इसी को, इसी चीज को हम लोग ओपन करके या इसी चीज को हम लोग ओपन करके अच्छे से लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, अगर हम चाहें तो लिख सकते हैं A into B, A into B bracket close plus फिर ब्रैकेट में ए इंटू बी लिख सकते हैं, और हम लोग इसको सेपरेटली लिख सकते हैं ए कॉम्प्लीमेंट बी कॉम्प्लीमेंट, इस तरह से उसी चीज को, है ना। तो ये हो गया आपका एक्सक्लूसिव और गेट का बेसिकली एक्सप्रेशन। क्या हो गया, बुलियन एक्सप्रेशन। तो उस चीज को हम लोग खोल करके ऐसा लिख सकते हैं, और इसके केस में क्या लिख सकते थे खोल करके, A B complement plus A complement B, A complement B. अभी डी मॉर्गन्स थ्योरम बताएंगे अभी जस्ट, तो ये कॉन्सेप्ट और बढ़िया से क्लियर हो जाएगा। तो याद रखिएगा दो चीजों को मैंने बताया है आप सभी को कि इसके केस में ऐसा, तो इसमें इनपुट आउटपुट कैसा रहेगा, अगर इनपुट इसमें सेम हुआ तो आउटपुट वन आएगा, यानी कि जस्ट उससे उल्टा होगा इसमें, और अगर डिफरेंट हुआ तो जीरो आएगा, सेम आया तो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। यानी कि इनपुट जीरो जीरो रहे सेम या वन वन रहे सेम, आंसर आउटपुट में क्या आएगा, वन ही आएगा। समझ में आ गया क्लियरली? कोई दिक्कत है यहाँ तक? नहीं होगा, है ना। अगर दिक्कत है तो चैट सेक्शन में लिख करके पूछ सकते हैं। चलिए तो फाइनल कंक्लूजन निकालते हैं एक्स और गेट और एक्स नॉर गेट से, ठीक है। तो एक्स और गेट पहले समझते हैं। एक्स और गेट में हम लोगों ने क्या समझा, पहले हम लोग एक डायग्राम बना लेते हैं, है ना, सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन जिसको कहते हैं, इस तरह से, है ना। ये दो इनपुट दिया हमने, ए और बी, ए और बी हम लोगों ने इनपुट दिया, और आउटपुट हम लोगों का क्या आएगा, एक्स और गेट में आउटपुट जो आएगा वो आएगा हम लोगों का ए एक्स और बी आएगा। और इसको हम लोगों ने खोल करके मैंने बताया अभी क्या कि वाई, इसका मतलब होता है ए बी पर complement plus A complement B, यही होता है, राइट। ये चीजों को, ये एक्सप्रेशन को याद रखिएगा जो भी मैंने बताया है, राइट। अब मैं बात करता हूँ, करता हूँ एक्स नॉर के बारे में। एक्स नॉर गेट जो होता है, या इसको डायरेक्टली खाली एक्स भी लिख देते हैं बहुत जगह, ठीक है, तो बहुत बुक्स में आपको जिसमें जैसे आपको याद रखने में सहूलियत हो लिख सकते हैं आप लोग। इसमें कुछ नहीं करते हैं, वही चीजें एक्स और ही है, बस यहाँ पर एक ठो नॉट लगा दिए जो इन्वर्जन को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि वैल्यू को अपोजिट कर देता है, विपरीत कर देता है।
विपरीत कर देता है वैल्यू को। मैंने बताया था ऑलरेडी, विपरीत कर लीजिएगा इसको, विपरीत वैल्यू को कर देता है, यानी कि इनपुट ए और बी दिए, आउटपुट y is equal to क्या आएगा यहाँ पर, यहाँ पर जो आएगा वो आएगा ए एक्स और बी और इसके ऊपर कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा। और इसका अगर मैं मतलब बताऊं तो आप लोग जानते हैं ऑलरेडी ए इंटू बी और प्लस में क्या हो जाएगा ए इंटू बी और दोनों के ऊपर क्या हो जाएगा, कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा। तो यही हो गया हमारा एक्स और गेट, ठीक है। यहाँ पर X OR gate, X OR gate same हो गया क्या, एक्स इसको करना है एक्स नॉर गेट, क्या हो जाएगा ये एक्स नॉर गेट, राइट। ये नॉर गेट का सिंबल है, ये किसका है सिंबल, नॉर गेट का। तो उम्मीद करते हैं यहाँ तक चीजें समझ में आ गई होगी स्पष्ट रूप से। अब आपके मन में प्रश्न चल रहा होगा कि सर एक्सक्लूसिव को हम लोग और गेट में और नॉर गेट में ही क्यों ऐड करके बनाए। ऐसे है, अगर एक्सक्लूसिव को हम लोगों ने, ये जो सिंबल है ये बेसिकली किसका है, एक्सक्लूसिव का है। तो अगर ये सिंबल को हम लोग करके हेल्प यूज करके अगर हम लोग बना सकते हैं और भी, और भी गेट को, तो क्यों नहीं हम जो है चाह लें कि हम एक्स एंड गेट भी बना लें, यानी कि एक्स एंड गेट है ना, ये क्या बना सकते हैं क्या? तो मैं कहूँगा बिल्कुल बना सकते हैं, बनाइए भी, लेकिन क्यों नहीं पढ़ते हैं, इसलिए नहीं पढ़ते हैं इसको, और एक्स नॉट गेट इसलिए नहीं पढ़ते हैं क्योंकि बच्चा ये इसका जब आप बनाएंगे तो इसका जब ट्रूथ टेबल निकालेंगे आप लोग, तो जो एक्स और गेट है, एक्स नॉर गेट है, इसी के ट्रूथ टेबल जैसा सेम टू सेम मिल जाएगा, है ना। तो अगर आप एक्स एंड गेट करते हैं तो वो उसी के जैसा मिल जाएगा, एक्स और गेट करेंगे तो एक्स और गेट से मिल जाएगा, तो यानी ट्रूथ टेबल मैच हो जाता है सेम टू सेम, तो करने से कोई फायदा नहीं है। तो इसीलिए हम लोग किसी अदर गेट से एक्सक्लूसिव को सब में ऐड नहीं करते हैं। तो एक्सक्लूसिव जो होता है वो सिर्फ और गेट और नॉर गेट के साथ ही होता है। क्लियर समझ में आ गया क्यों नहीं होता है? चलिए यहां तक अगर आपको स्पष्ट रूप से समझ में आ गया तो अब आपके स्क्रीन पे एक क्वेश्चन दे रहा हूं, इस क्वेश्चन को आप सभी को करना है और आंसर बताना है डिटेल में अच्छे से चैट में, राइट। चलिए आपके स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन आ गया है, इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिए फटाफट से, इसके बाद मैं समझाऊंगा। पहले इसको सॉल्व करिए जल्दी से, मैं चैट में आपको आप लोग का चेक कर रहा हूं। इस प्रश्न का उत्तर दीजिए आप लोग जल्दी से कमेंट में सोच करके, मैं वेट कर रहा हूं आंसर्स का।
चलिए तब इसको अब सॉल्व करते हैं, देखते हैं, है ना। देखिए आराम से इसको समझते चलते हैं, राइट। देखिए यहाँ पर जो है हम लोगों का इनपुट में एक्स और आया है अनिल कुमार का, X or gate, okay X or gate आया है। चलिए एक आंसर आया है, और बच्चे जल्दी बताइए। चलिए कोई बात नहीं है, जिसका जिसका आंसर आ गया है बहुत अच्छा, और जो लोग सोच रहे हैं वो और प्रैक्टिस करिएगा अच्छे से और क्वेश्चंस बनेंगे, राइट। चलिए इस क्वेश्चंस को देखते हैं। तो अगर यहाँ पर इनपुट ए जा रहा है तो इस साइड अगर ये इनपुट आएगा तो यहाँ पर तो ए इनपुट ही आएगा ये, राइट। और यहाँ पर ये इनपुट अगर जाएगा इस नॉट गेट से क्रॉस करेगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक। यहाँ पर बी अगर इधर जाएगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इनपुट में बी हो जाएगा। और ये बी अगर इस नॉट गेट से क्रॉस करेगा तो यहाँ पर आउटपुट में क्या निकलेगा, बी डैश निकलेगा। अब ये है हम लोगों का कौन सा गेट, एंड गेट है, यानी कि आउटपुट में क्या निकलेगा यहाँ पे जल्दी बताइएगा। आउटपुट में सिंपल में इस पॉइंट का आउटपुट क्या होगा, ए इंटू बी डैश हो जाएगा, यानी कि ए इंटू बी डैश हो गया। और यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पर भी आपका जो आउटपुट आएगा वो क्या आएगा, ए डैश इंटू बी आएगा। और ये इस दोनों को हम लोग क्या कर रहे हैं, नॉर गेट से गुजार रहे हैं, मतलब क्या कि ऐड कर देंगे तो यहाँ पर जो वैल्यू आएंगे y is equal to वो क्या आएंगे, A dash into B plus में ए बी डैश, यही आएगा। और ये एक्सप्रेशन किसका होता है, अभी जस्ट मैंने एक्सप्लेन किया है, अगर आपको याद होगा तो। तो यहाँ पर जैसे मैंने बताया था किसका होता है, एक्स और का होता है। यहाँ पर देख लीजिए, ये एक्सप्रेशन को देखिए गौर से और इस एक्सप्रेशन को देखिए, तो किसका है, एक्स और का है। तो इसीलिए ये ऑप्शन इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, ए एक्स और बी भी लिख सकते हैं और ये लिख सकते हैं। तो ये किसका है, ये है आपका एक्स और का, इसीलिए ये ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, राइट। सबको समझ में आया या एक बार और रिपीट कर दूं, फटाफट से बताइएगा आप लोग जल्दी से। चलिए उम्मीद करते हैं यहाँ तक सबको समझ में आ गया होगा। किसी तरह का किसी को दिक्कत है तो आप लोग पूछ सकते हैं, राइट।
लाइव क्लासेस का फायदा यही होता है, मैथमेटिकल टर्मिनोलॉजी वाले जितने भी टॉपिक हैं उसको लाइव क्लासेस में हम लोग अच्छे से करेंगे, और जो थ्योरेटिकल वाले ट-, मतलब चैप्टर्स हैं, टॉपिक्स हैं जिसमें थ्योरी है, सिर्फ समझाना है हमको थ्योरी पढ़ के, तो वो जो टॉपिक रहेगा उसका रिकॉर्डेड वीडियो भी बहुत जल्द ही अपलोड होते चलेगा। जैसे कि जनरेशन यानी कि विद्युत ऊर्जा का उत्पादन कैसे होता है, उसका पार्ट ए का वीडियो आपने देख लिया होगा, उसका पार्ट टू का भी वीडियो बहुत जल्दी आएगा। और नोट्स जो है पीडीएफ में फॉर्मेट में ऑलरेडी अपलोड हो चुका है जनरेशन का, वो लोग, वो आप लोग देख लीजिएगा। पूरा जनरेशन, डिस्ट्रीब्यूशन और ट्रांसमिशन तीनों टॉपिक का नोट्स अपलोड हो गया है पीडीएफ वाला, उसको आप लोग देख लीजिएगा। और जस्ट मैं अब जो है ट्रांसमिशन, डिस्ट्रीब्यूशन सबका टॉपिक पे वीडियोस बहुत जल्दी रिकॉर्डेड फॉर्मेट में भी अपलोड हो जाएगा उसका, राइट। और लाइव क्लासेस में हम लोग मैथमेटिकल टर्मिनोलॉजी वाले जितने भी एक्सप्लेन करने वाले टॉपिक सब हैं, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, न्यूमेरिकल हैं और सब भी बहुत सारा कुछ अभी पढ़ने को है, वो सब चीज़ों को हम लोग लाइव क्लासेस में करेंगे, राइट। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं, शुरू करते हैं डी मॉर्गन्स थ्योरम को। उम्मीद करते हैं आप लोगों को सेशंस पसंद आ रही होगी। किसी भी तरह का दिक्कत परेशानी हो तो आप लोग कमेंट में लिख के पूछ सकते हैं डाउट को, राइट। चलिए अब हम लोग लिखते हैं डी मॉर्गन्स थ्योरम। हेडिंग दीजिएगा अपने कॉपी में, De Morgan's theorem, De Morgan's theorem. देखिए डी मॉर्गन्स थ्योरम जो होता है बेसिकली ये दो टाइप का होता है। कितने टाइप का होता है ये डी मॉर्गन्स थ्योरम? दो टाइप का होता है। कौन कौन सा होता है इसको भी हम लोग समझेंगे। डी मॉर्गन्स थ्योरम जो होता है, ठीक है। चलिए तो डी मॉर्गन्स थ्योरम का फ-, दो लॉ है, एक है फर्स्ट लॉ, फर्स्ट लॉ और सेकेंड लॉ। डी मॉर्गन्स ने दो लॉ को दिए थे अपना। क्या था इनका लॉ? कुछ नहीं, जो अभी आपने पढ़ा है वही सब है। ए प्लस बी पर कॉम्प्लीमेंट, ए प्लस बी पर कॉम्प्लीमेंट। उन्होंने पहला लॉ में बताया कि अगर ए प्लस बी पर कॉम्प्लीमेंट है और उसको अगर हम लोग ब्रेक करेंगे, तोड़ेंगे, तो उसको हम ऐसा लिख सकते हैं ए इंटू बी और सेपरेट कर देंगे कॉम्प्लीमेंट को, है ना। ये फर्स्ट लॉ में उन्होंने बताया। अभी हम लोग इसका डायग्राम बना करके भी समझेंगे, इसीलिए टेंशन नहीं लेना है आप लोगों को, ठीक है। इसी तरह से इसमें इन्होंने बताया कि अगर ए इंटू बी है, है ना, उसके ऊपर कॉम्प्लीमेंट है, या इसी को ए बी है और उसके ऊपर कॉम्प्लीमेंट है, तो इसको हम लोग ब्रेक कर सकते हैं टू पार्ट में, लिख सकते हैं ए कॉम्प्लीमेंट बी। क्या लिख सकते हैं? ए कॉम्प्लीमेंट बी लिख सकते हैं इनटू दे करके, प्लस दे करके, क्या दे करके? प्लस दे करके। समझ में आया चीजें? यानी कि एक लॉ का ही जस्ट उल्टा है दूसरा लॉ।
अब इसको हम लोग डायग्राम के थ्रू समझेंगे। यही डी मॉर्गन्स ने, डी मॉर्गन्स का फर्स्ट लॉ में उन्होंने ये बताया, सेकेंड लॉ में उन्होंने ये बताया। अब हम लोग इसको डायग्राम के थ्रू समझेंगे, आप प्लस इससे रिलेटेड क्वेश्चंस वगैरह भी मैं बताने वाला हूँ, राइट। तो जो भी चीजें हैं अभी अच्छे से आप लोग धैर्य रखते हुए इसको समझेंगे। तो सबसे पहले इसका अगर मैं बताऊं कि आप सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन करिए इस बुलियन एक्सप्रेशन का, तो क्या कर पाएंगे आप लोग, जल्दी से फटाफट से बताइएगा। अगर कर पाएंगे तो ए प्लस बी का कॉम्प्लीमेंट का आप लोग जो है बेसिकली अपने अपने कॉपी में अभी जो है इसका लॉजिकल सिंबल जो होता है इसको रिप्रेजेंट करिए, ड्रॉ करिए। बहुत आसान है। सबसे पहले तो आपको ये पता करना पड़ेगा कि ए प्लस बी किसका जो होता है आउटपुट जुटता है। तो तुरंत आपके दिमाग में स्ट्राइक करेगा कि सर आउटपुट जो है जुटता है किसका, बताइए जल्दी से फटाफट से, और गेट का। किसका जुटता है, और गेट का। लेकिन इसके ऊपर कॉम्प्लीमेंट भी है, तो नॉट प्लस और गेट से कौन सा बनता था, नॉर गेट बनता था। दैट मीन्स नॉर गेट हम बना देंगे, काम खत्म। यानी कि ये बनाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, एक और गेट लेना पड़ेगा, प्लस नॉट गेट लगाने के लिए हमको ये देना पड़ेगा क्योंकि कॉम्प्लीमेंट है, राइट। तो हम लोग ऐसा करेंगे और इनपुट में दो इनपुट देंगे, ए इनपुट और बी इनपुट। आउटपुट में क्या हो जाएगा, यहाँ पर आउटपुट में हो जाएगा ए प्लस बी पर कॉम्प्लीमेंट। क्लियरली समझ में आ गया। और यहाँ पर A bar into B bar है, A bar into B bar है, क्लियर है। तो इसी चीज को अब हम लोग ओपन करके खोलते हैं। लेकिन ये जो हम लोगों ने एक्सप्रेशन किया है, क्या मैं इसको ऐसा बना सकता हूं, क्योंकि ये बना हुआ जो ये जो नॉर गेट है, नॉर गेट किसका बना हुआ होता है, ये जो एक्सप्रेशन है किसका है, नॉर गेट का। और नॉर गेट बना होता है किसका, not gate plus or gate का। किसका, not gate plus or gate का बना हुआ होता है। क्लियरली समझ में आ रहा है सबको। अब देखिए not gate plus or gate, पहले और गेट का हम डायग्राम बना लेते हैं। तो और गेट ऐसा दिखता है, है ना। इनपुट हम ए और बी दिए, तो यहां से आउटपुट क्या आएगा, ए प्लस बी। अब इस आउटपुट को हम चाहते हैं इधर ऐसे करके, ऐसे करके नॉट गेट लगा दें, यहाँ पे नॉट गेट लगा दें, तो ए प्लस बी पर क्या हो जाएगा, कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा। ए प्लस बी पर क्या हो जाएगा, कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा। आई थिंक दिख रहा होगा, ठीक है, नहीं दिख रहा है, मैं थोड़ा देर के लिए यहाँ पे हाइड हो जाता हूँ, राइट। देखिए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए प्लस। तो इसी स्ट्रक्चर को हम लोगों ने ऐसा बनाया, कोई दिक्कत नहीं है, राइट, दिख गया। इसके बाद हम लोग देखते हैं आगे यहाँ पर चीजों को। इसी डायग्राम को आप लोग बताएंगे कि ये जो नॉट गेट है, क्या मैं इस डायग्राम को ही ऐसा बना सकता हूं, ऊपर में बनाता हूं, राइट, यहाँ पे। तो क्या मैं इसको ऐसा बना सकता हूं कि दो नॉट गेट लगा दें आगे में ही।
दो नॉट गेट को हम लगा देंगे आगे में ही, और लास्ट में लगा देंगे हम और गेट, कौन सा गेट, और गेट, ऐसे करके। और ये क्या बन जाएगा हम लोगों को, ए कॉम्प्लीमेंट इनटू में बी कॉम्प्लीमेंट, और इनपुट इस तरह से, इनपुट हमने क्या दिया, ए दिया और बी दिया, सेपरेटली इनपुट दिया है हम लोगों ने, तो इसको ही हम लोग अलग करके, यानी कि ये डायग्राम आपका फर्स्ट था, ये डायग्राम आपका सेकंड हुआ और ये डायग्राम आपका थ्री हुआ। डी मॉर्गन्स के फर्स्ट लॉ को हम लोग समझ रहे थे, राइट। यहाँ तक समझ में आ गया कि नहीं आया? इसमें हम लोग ट्रूथ टेबल को भी डाल करके देख सकते हैं, ठीक है। और ट्रूथ टेबल भी आएगा दोनों का सेम ही। जैसे डी मॉर्गन्स का फर्स्ट लॉ को लिखते हैं, क्या है डी मॉर्गन्स का फर्स्ट लॉ, इसका ट्रूथ टेबल में करके देखते हैं, राइट। तो अब मैं आ जाता हूं स्क्रीन पे। तो देखिए डी मॉर्गन्स का फर्स्ट लॉ जैसा कि मैंने बताया कि क्या था आपका, ए प्लस बी, यहाँ पे आपका स्क्रीन के ऊपर ए प्लस बी पे कॉम्प्लीमेंट, ए प्लस बी पर complement is equal to A complement into में बी कॉम्प्लीमेंट, यही था आपका डी मॉर्गन्स का फर्स्ट लॉ। इसको हम लोग ट्रूथ टेबल से भी प्रूव कर लेते हैं, लेफ्ट साइड और राइट साइड को, ठीक है। तो इसका अगर हम लोग एक ट्रूथ टेबल बनाते हैं जिसमें हम लोग इनपुट लिख देते हैं, इनपुट एक साइड रहेगा ए का और बी का, ठीक है, और इस साइड लिख देते हैं आउटपुट, क्या लिख देते हैं आउटपुट, जिसमें कि आपका आएगा क्या चीज़ है, A plus B, A plus B का पहले मैं लेफ्ट साइड वाला को प्रूव कर रहा हूं, ठीक है। तो यहाँ पर इनपुट में हम लोग क्या देंगे, एक बार तो जीरो जीरो केस ले लेते हैं, है ना, तो जीरो जीरो लेंगे तो क्या होगा, जीरो प्लस जीरो जीरो ही रहेगा, और कॉम्प्लीमेंट है तो वन हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा वन आपका। दूसरा केस लेंगे तो क्या लेंगे, जीरो वन, फिर वन और जीरो, फिर वन और वन, यही चार केस होता है, दो इनपुट ले रहे हैं तो जीरो प्लस वन कितना, वन, तो हो जाएगा क्या जीरो, ठीक है। यहाँ पे फिर ये भी zero, one plus one one, तो वन का उल्टा जीरो, ये हो गया। ये हो गया आपका लेफ्ट साइड का हम लोगों ने प्रूव करके इसको देखा। इस तरह से आप लोग ड्रॉ कर सकते हैं अपने कॉपी में भी अच्छे से। और इसको मैं पेन का कलर चेंज करके, हम्म, अब देखते हैं हम लोग इस पार्ट वाले को, इस पार्ट को देखते हैं। तो इस पार्ट को भी देखते हैं उसी तरह से, यहाँ पे रेड कलर कर देता हूँ यहाँ पे, तो इनपुट तो सेम रहेगा, इनपुट अगर सेम रहेगा तो आउटपुट में ए कॉम्प्लीमेंट और इनटू में बी कॉम्प्लीमेंट अगर आएगा तो इसका मतलब क्या, देखिए ध्यान से, ए कॉम्प्लीमेंट, ए का उल्टा वन हो जाएगा और इसका उल्टा वन हो जाएगा, यानी कि कॉम्प्लीमेंट कॉम्प्लीमेंट मल्टीप्लाई करना है तो ए का कॉम्प्ली जीरो का कॉम्प्लीमेंट कितना वन, वन जीरो कॉम्प्लीमेंट वन, तो वन इंटू वन कितना वन ही रहेगा। इसका कॉम्प्लीमेंट, इसका कॉम्प्लीमेंट वन, इसका कॉम्प्लीमेंट जीरो, तो वन इंटू जीरो जीरो कितना जीरो, फिर ये वन इंटू जीरो कितना जीरो, यहाँ पर कितना इसका उल्टा जीरो जीरो जीरो। यानी कि आप देखिए क्या एक्सप्रेशन जो है, एक्सप्रेशन जो है दोनों का सेम आया है। तो इसीलिए डी मॉर्गन्स जो है अपना थ्योरी में बताया कि वो एल इस, इस चीज को हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं, राइट। तो इस चीज को मैंने ट्रूथ टेबल से प्रूफ भी कर दिया। हालांकि ये सब चीजें उतना डेप्थ में जरूरत नहीं है, बट एग्जामिनेशंस में आपसे गेट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकता है या एक्सप्रेशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा, तो वहां पर मे बी कंफ्यूजन आ सकता है आप सभी को, क्योंकि अभी हम लोग प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चंस को तो देखेंगे क्वेश्चन किस किस तरह से यहाँ से बनते हैं, राइट। तो ये था आपका डी मॉर्गन्स का फर्स्ट लॉ। अब हम लोग डी मॉर्गन्स के सेकेंड लॉ को देखते हैं, जो कि मैंने क्या बताया था डी मॉर्गन्स के सेकेंड लॉ को। यहां पर गौर से देखिए आप, ए इंटू बी पर होल कॉम्प्लीमेंट को हम लोग लिखते हैं A complement plus B complement separately. यानी कि डी मॉर्गन्स का जो सेकेंड लॉ है, क्या है सेकेंड लॉ है, उसमें क्या बोला वो कि ए इंटू बी पर जो कॉम्प्लीमेंट है उसको मैं लिख सकता हूं ए कॉम्प्लीमेंट प्लस में बी कॉम्प्लीमेंट। चलिए इसको भी हम लोग चेक कर लेते हैं फटाफट से। पहले तो हम लोग इसका जो है ना एक्सप्रेशन को देख लेते हैं। क्या करते हैं हम लोग इसका एक्सप्रेशन को देख लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पे चूंकि ए इंटू बी है, है कि नहीं है, तो एंड मल्टीप्लाई किस कौन से गेट में होता है, ए इंटू बी आउटपुट किसका होता है, एंड गेट के केस में कि इनपुट मल्टीप्लाई हो जाता था, आउटपुट मल्टीप्लाई हो जाता था। तो यहाँ पर हम लोगों का एंड गेट है, इनपुट में हम लोग ए भी दे रहे हैं और बी भी दे रहे हैं। क्लियरली समझ में आ रहा है यहाँ तक। और यहां पर आउटपुट में क्या आएगा, A into B, A into B, लेकिन यहां पर तो कॉम्प्लीमेंट भी है ना बच्चा, तो क्या करेंगे हम लोग यहां पर नॉट गेट लगाएंगे, नॉट बबल लगा देंगे, और ये बबल रिप्रेजेंट करता है नॉट गेट को। अब बबल का मतलब बताए ही हैं, बार बार रिपीट कर रहे हैं, याद रहना हो जाना चाहिए आप सभी को। कौन सा गेट, इसका नॉट का मतलब इन्वर्जन, मतलब उल्टा, वैल्यू को उल्टा कर देता है, राइट। तो इन्वर्जन होता है इसका मतलब, बबल का मतलब क्या होता है, इन्वर्जन, राइट। तो अगला इसका डायग्राम हम लोग बना सकते हैं, क्या बना सकते हैं कि एंड गेट है जिसमें कि दो इनपुट है और आउटपुट निकल रहा है और एक हम लोग नॉट गेट को लगा दिए हैं। तो यहां पर इनपुट ए और बी जा रहा है, आउटपुट निकलेगा तो क्या निकलेगा, ए इंटू बी, और ये नॉट गेट से पास करेगा तो आउटपुट क्या हो जाएगा, ए इंटू बी पर कॉम्प्लीमेंट। क्लियर हो गया यहां तक। अब इसी चीज को हम अगला स्टेप में अगर करेंगे, क्या करेंगे, अगला स्टेप में करेंगे तो हम अगर दो नॉट गेट का यूज कर लेते हैं, यहां पर बना लेते हैं डायग्राम को, दो नॉट गेट का यूज कर लेते हैं तो नॉट गेट यहां पर एक नॉट गेट ये हो जाएगा, दूसरा नॉट गेट हम लोग इस तरह से यूज कर लेते हैं, और इनपुट के फॉर्मेट में हम लोग ए और बी, बी को डाल रहे हैं तो इसका निकलेगा ए कॉम्प्लीमेंट, इसका निकलेगा बी कॉम्प्लीमेंट।
और इस दोनों को हम लोग नॉर गेट में क्या कर देते हैं, नॉर गेट से मिला देते हैं। तो नॉर गेट से इसके आउटपुट को हम लोग मिला देंगे तो इसका क्या निकलेगा, ए कॉम्प्लीमेंट प्लस में बी कॉम्प्लीमेंट, यानी कि इसका हम लोग डायग्राम को बना सकते हैं इस तरह से, राइट। तो ये हो गया हम लोगों का लॉजिकल सिंबल हो गया। लॉजिकल सिंबल हम लोगों ने बनाया डायग्राम के थ्रू, एक, दो और तीसरा सी नंबर डायग्राम, राइट। इस तरह से हम लोग सेकेंड लॉ को समझते हैं, सेकेंड लॉ को बनाते हैं। चलिए थोड़ा सा प्रूफ कर लेते हैं इसको भी ट्रूथ टेबल की मदद से, जैसे हम लोगों ने फर्स्ट लॉ को भी ट्रूथ टेबल से देखा, ठीक है। तो ट्रूथ टेबल बनाते हैं फिर से, राइट। तो इसका लॉ को फिर अपने संतुष्टि के लिए लिख लेते हैं। क्या होता है, ए इंटू बी पर कॉम्प्लीमेंट बराबर में क्या होता है, ए कॉम्प्लीमेंट प्लस में B complement, A complement plus में बी कॉम्प्लीमेंट होता है, राइट। अब इसका ट्रूथ टेबल बनाते हैं, तो ट्रूथ टेबल क्या लिखेंगे, ट्रूथ टेबल यानी कि सारणी है ये। इनपुट में देखिएगा, इनपुट में बताइएगा क्या होगा, ए और बी का, और यहाँ पर आउटपुट, आउटपुट में जो आएगा क्या आएगा, पहला ले लेते हैं ए इंटू बी का होल कॉम्प्लीमेंट। अगर हम लोग इनपुट में पहला केस में जीरो और जीरो दे रहे हैं तो आउटपुट क्या आना चाहिए, जीरो इंटू जीरो जीरो, और जीरो पर उस पर कॉम्प्लीमेंट यानी कि वन हो जाएगा। फिर जीरो और वन देते हैं, क्या हो जाएगा यहाँ पर बताइए जल्दी से। जीरो और वन देंगे तो zero into one zero, zero पर कॉम्प्लीमेंट तो हो जाएगा क्या, वन, है ना। फिर यहाँ पर वन और जीरो देते हैं तो वन इंटू जीरो जीरो और जीरो पर कॉम्प्लीमेंट वन, राइट। तो फिर अगला यहाँ पर वन और वन देंगे तो वन इंटू वन वन और वन का कॉम्प्लीमेंट जीरो, इस तरह से। अब देखिए दूसरा केस जो है उसका बराबर में जो दिया हुआ है A complement plus B complement. अब ए का पहले से कॉम्प्लीमेंट कर दीजिए, तो ए का कॉम्प्लीमेंट अगर आप पहले से कर देंगे बच्चा तो यहाँ पर क्या होगा, ए कॉम्प्लीमेंट अगर करेंगे तो ए का वैल्यू क्या है जीरो, कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो ये वन बन जाएगा, है ना, ये भी वन बन जाएगा, कॉम्प्लीमेंट करेंगे तब तो ये जीरो बन जाएगा और ये जीरो बन जाएगा। यहाँ पर ये वन बन जाएगा, ये जीरो बन जाएगा और ये वन बन जाएगा और ये जीरो बन जाएगा। सिंपल में ऐड कर दीजिए ना अब, तो क्या हो जाएगा वन प्लस वन क्या हो जाएगा यहाँ पर, वो वन ही रहता है, हम लोग जानते हैं। वन प्लस जीरो वन ही रहेगा, जीरो प्लस वन वन ही रहेगा, लेकिन जीरो प्लस जीरो क्या हो जाएगा जीरो। तो देख लीजिए दोनों का जो है रिजल्ट जो आ रहा है सेम आ रहा है ना, तो यानी कि ये जो है इसके बराबर है, ये चीजें प्रूफ हो गया क्लियरली। एग्री कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? बिल्कुल, है ना। तो ये है हम लोगों का बेसिकली क्या चीजें, ये था हम लोगों का De Morgan's theorem. De Morgan's theorem को हम लोगों ने डायग्रामेटिकली भी रिप्रेजेंट करके देखा और समझने की प्रयास किया। उम्मीद करते हैं यहाँ तक चीजें समझ में आ गया होगा। अब जो है मैं बेसिकली कुछ क्वेश्चंस को दे रहा हूं करने के लिए, उसको आप लोग करेंगे अभी क्वेश्चंस को, राइट।
यहाँ तक क्लियर है आप सभी को? आपको जो है बेसिकली एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, एक डायग्राम दे रहा हूँ बेसिकली, ये जस्ट चेक करने के लिए कि आपको समझ में आया है कि नहीं आया है पूरा गेट, आपने रिवीजन किया है कि नहीं किया है क्लासेस का, उस चीज़ों को चेक करने के लिए। चलिए ठीक है, देखते हैं। एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, एक सर्किट दे रहा हूँ बेसिकली, आपको उसका जो है ना बेसिकली लिखना है, उसका लॉजिक आउटपुट कैसा आएगा, यानी कि आउटपुट क्या आएगा वो बताना है, ठीक है। तो इनपुट दे रहे हैं हम, डायग्राम बना रहे हैं, इसको आप नोट कर सकते हैं अपने कॉपी में भी। पहला क्वेश्चन ये है, इसका आपको y इज इक्वल टू बताना है क्या होगा। दूसरा क्वेश्चन भी दे रहा हूं मैं, इसको भी आप लोग जल्दी से करके बताएंगे। पहला नंबर क्वेश्चन तब तक आप लोग सॉल्व करिए। चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन को भी सॉल्व करिएगा और आउटपुट बताइए जल्दी से। कमेंट में जल्दी से फटाफट से आउटपुट बताइएगा आप लोग। एक अनिल कुमार का कम आया है A plus B complement and C plus D complement. Okay, एक आंसर को मैं लिख रहा हूं ए प्लस बी कॉम्प्लीमेंट, इसके बाद and C plus D complement, C plus D complement. Okay, और भी बच्चे जितने भी लाइव हैं, लाइव सेशंस को देख रहे हैं तो लाइव का फायदा लेना चाहिए आप सभी को। अभी करके बताइए, इसका आउटपुट बताइएगा जल्दी से।
चलिए देखते हैं इसको, इसका आउटपुट को हम खुद ही बता देते हैं। देखिए यहाँ सबसे पहले कौन सा गेट लगा हुआ है इसको आपको समझना है। पर सबसे पहले तो एंड गेट आपको दिख रहा है, प्लस नॉट लगा हुआ है। तो AND gate plus not gate कौन सा बनता था, नैंड गेट। तो यहाँ नैंड गेट लगा हुआ है और नैंड गेट का आउटपुट क्या होता है, ए इंटू बी पर कॉम्प्लीमेंट। तो यहाँ पर जो आउटपुट आएगा वो क्या आएगा, ए इंटू बी पर कॉम्प्लीमेंट, यही होगा। ओके, यहाँ तक यही करते हैं। इसी तरह से इसका जो आउटपुट आएगा वो भी क्या आएगा, सी इंटू डी पर कॉम्प्लीमेंट आएगा। और यहाँ पर जो आपका लगा हुआ है ये क्या, कौन सा गेट लगा हुआ है, नॉर गेट लगा हुआ है, राइट। कौन सा गेट लगा हुआ है यहाँ पे, नॉर गेट लगा हुआ है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, नॉर गेट का मतलब क्या होता है जल्दी से बताइएगा फटाफट से। यहाँ पर हो जाएगा आपका बेसिकली जल्दी से, तो यहाँ पर अगर नॉर गेट है तो दोनों ऐड हो जाएगा। दैट मीन्स यहाँ पर ए इंटू बी का होल कॉम्प्लीमेंट है और फिर प्लस में क्या हो जाएगा, सी इंटू डी का होल कॉम्प्लीमेंट। यानी कि इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं A B complement plus C D complement, ये आएगा इसका आउटपुट, राइट। क्योंकि नॉर गेट है यहाँ पे ना, नॉर गेट है, नॉर गेट है कि और गेट है, जल्दी बताइए। और गेट है, राइट। नॉट गेट, नॉट थोड़ी लगा हुआ है यहाँ पे, और गेट है सिंपल में। तो और गेट में क्या होता है, ऐड हो जाता है। तो ऐड हो गया दोनों इनपुट हम लोगों का। क्लियरली समझ में आ गया। चलिए अब ये क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दूसरा। क्वेश्चन नंबर दूसरा का क्या है, इसमें भी नैंड गेट लगा हुआ है। नैंड गेट का आउटपुट जो आएगा वो क्या आएगा, ए इंटू बी पर होल कॉम्प्लीमेंट। यहाँ पर क्या आएगा, सी पर कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा, राइट। अब यहाँ पर एक्सक्लूसिव और गेट है, एक्सक्लूसिव और गेट है, बताइए क्या आएगा आउटपुट जल्दी से। कॉम्प्लीमेंट को तोड़ने पर उसको प्लस बी कॉम्प्लीमेंट नहीं कर सकते हैं, प्लस बी कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट को तोड़ने के बाद प्लस बी कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट हम लोग तब तोड़ते हैं जब डबल कॉम्प्लीमेंट रहता है। यहाँ पर जो है कॉम्प्लीमेंट हम लोग तोड़ने का, यहाँ पर हम लोग कैसे तोड़ेंगे, ठीक है, जब डबल कॉम्प्लीमेंट होता है तो कॉम्प्लीमेंट टूट जाता है, राइट। यहाँ पर इसका आउटपुट यही आएगा। हाँ, इसको कॉम्प्लीमेंट तोड़ेंगे तो राइट राइट है, वो ऐड करके सेपरेट करके, वो डी मॉर्गन्स थ्योरम अभी जस्ट पढ़े हैं हम लोग, तो वैसे करके लिख सकते हैं। This is also right, not the wrong. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका आउटपुट जल्दी से बताइए, एक्स और गेट का है तो।
जल्दी से इसका आउटपुट बताइए आप लोग। एक्स नॉर गेट या एक्स और गेट, यहाँ पर लगा हुआ है एक्स और गेट, बताइए आउटपुट क्या आएगा इसका। जस्ट मैंने बताया था, करिए कमेंट जल्दी से, वेट कर रहा हूँ मैं, चेक कर लेता हूँ मैं आप लोग जो भेजे हैं। इसको सॉल्व करके भेजिए आप लोग कमेंट में, इसके बाद मैं करता हूँ सॉल्व। चलिए तो इसका आउटपुट देखते हैं तब क्या आएगा, ठीक है। तो इसका जो आउटपुट आएगा वो आएगा बेसिकली आप लोगों का यहाँ पर ए इंटू बी पर कॉम्प्लीमेंट तो ऑलरेडी है ही, और इंटू में सी पर कॉम्प्लीमेंट, इंटू में सी पर कॉम्प्लीमेंट, और ये सी कॉम्प्लीमेंट तो पहले से है ही, उसके ऊपर भी कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा, राइट। अब प्लस में क्या आएगा, ए इंटू बी पर कॉम्प्लीमेंट और फिर कॉम्प्लीमेंट प्लस सी हो जाएगा कॉम्प्लीमेंट, राइट। यानी कि यहाँ पर complement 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 cancel out होगा, तो होगा A into B com A into B complement C into C plus A B A into B plus C complement, इसका आउटपुट ऐसा आएगा, राइट। इसी को हम लोग चाहें तो बहुत अच्छे से हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे क्या, A B C plus XOR का सिंबल लगा सकते हैं, फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा ए बी सी, है ना, ए बी यहाँ पे सी हो जाएगा, A B plus XOR C हो जाएगा, ठीक है, ए बी एक्सॉर सी ऐसे करके, राइट। तो ये हो गया आपका बुलियन एक्सप्रेशन, किसका हम लोगों ने देखा।
Not plus with गोला सी नॉट, हाँ A B not, very good, A B not with गोला, गोला नहीं पढ़ते हैं उसको, चलो ठीक है समझ रहे हैं, तो कोई नहीं। तो यहाँ तक जो है हम लोगों का ये एक्सप्रेशंस आया किसका, लॉजिक गेट का, डी मॉर्गन्स थ्योरम को हम लोगों ने देखा, अच्छे से पढ़ा, और आज के सेशंस को हम लोग रखते हैं इतना ही। हम लोग अगले सेशंस में जो पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं, स्टार्ट करने वाले हैं नंबर सिस्टम को। किसको स्टार्ट करने वाले हैं? नंबर सिस्टम को। नंबर सिस्टम, उसमें हम लोग पढ़ेंगे कैसे बाइनरी नंबर को हम लोग बदलते हैं डेसिमल नंबर में। बाइनरी नंबर को हिंदी में कहते हैं हम लोग द्विआधारी संख्या, और नंबर सिस्टम को हम लोग हिंदी में कहते हैं संख्या पद्धति। संख्या पद्धति को शुरू करने वाले हैं। ये जो जीरो और वन के रूप में देख रहे हैं आप संख्या को, जीरो वन जीरो वन जो इनपुट हम लोग लेते हैं, ये क्या है? ये बेसिकली द्विआधारी संख्या है, मतलब जीरो और जीरो वन ही कंप्यूटर का भाषा है। हम लोग जैसे कंप्यूटर के कीबोर्ड पर लिखते हैं ना, कुछ भी नाम लिख लेते हैं, सपोज that ले लेते हैं अनिल ही, ए एन आई एल लिखेंगे तो हम लोग तो इनपुट में ए दबाते हैं, लेकिन कंप्यूटर का जो हमारा सीपीयू है वो ए नहीं समझता है, वो जीरो और वन के भाषा के लैंग्वेज को समझता है। तो हम लोग का जो कीबोर्ड होता है, कीबोर्ड को अगर आप खोलेंगे तो अंदर में देखेंगे बहुत सारा इस तरह से वायर वायर टाइप का कंस्ट्रक्शन किया हुआ रहता है एक फिल्म पर, मतलब जैसे एक्सरे का नहीं करके देता है उस तरह का, उसके ऊपर ऐसे धागा धागा टाइप का मेटल का बना हुआ रहता है, धागा धागा टाइप का। यहां पर तो आप दबा रहे हैं ए बटन, क्या दबा रहे हैं? ए बटन, लेकिन कंप्यूटर जो समझ रहा है वो आपका समझ रहा है कौन सा भाषा, वो जीरो और वन का कोडिंग किया हुआ रहता है सब बटन पे, राइट। तो वो कंप्यूटर का भाषा है बाइनरी नंबर यानी द्विआधारी संख्या। तो हम लोग शुरू करेंगे संख्या पद्धति को, और यहां से dfccil के signal and telecommunications के पास्ट ईयर में क्वेश्चंस इस टॉपिक से पूछे गए हैं, इसीलिए इस टॉपिक को थोड़ा सा अच्छे से देखिएगा। कल हम लोग इस टॉपिक को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे ताकि हर एक तरह का कन्वर्जन हो सके, पर किस तरह से रूपांतरण करते हैं हम लोग डेसिमल नंबर का द्विआधारी संख्या में, है ना। तो सबको हम लोग देखेंगे, दशमलव वाला भी देखेंगे। इसके बाद साथ ही साथ बहुत सारा क्वेश्चन का भी प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि इस टॉपिक से थोड़ा सा क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट हैं थोड़ा सा इस टॉपिक को, इसीलिए हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं, राइट। तो नंबर सिस्टम शुरू करेंगे जिसमें द्विआधारी संख्या है, और द्विआधारी संख्या का हम लोग जानते हैं बेस टू होता है। तो वैसा संख्या जिसका बेस दो उसको द्विआधारी संख्या, वैसा संख्या जिसका बेस टेन होता है उसको डेसिमल संख्या कहते हैं, और जिसका बेस आठ होता है उसको ऑक्टल संख्या, ऑक्टल नंबर कहते हैं, और जिसका बेस सोलह होता है उसको हेक्सा डेसिमल कहते हैं। क्या कहते हैं? हेक्सा डेसिमल कहते हैं, राइट। तो ज्यादा टेंशन नहीं लेना है, हिंदी में हम लोग पढ़ेंगे, एकदम अच्छे से आसानी से समझेंगे। जब तक आप समझेंगे नहीं तब तक हम छोड़ेंगे नहीं, है ना। तो आप लोगों को दिक्कत होगा, डाउट होगा, कहीं पर भी कंफ्यूजन होगा, आप लोग बेसिकली चैट्स में लिख करके पूछ सकते हैं, राइट। तो क्लासेस के से रिलेटेड चीजें जितना भी है उसमें आप लोगों को मैं कोशिश करता हूं कि आपको मेरे साइड से कोई तरह की दिक्कत नहीं हो, आपको अच्छे से समझ में आ जाए चीजें। तो आपने क्या क्या पढ़ा, लॉजिक गेट को हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। अब, अब लॉजिक गेट हम लोग नहीं पढ़ने वाले हैं, लेकिन लॉजिक गेट के कॉन्सेप्ट को नहीं भूलिएगा। अभी आगे आने वाले चैप्टर्स बहुत सारे हैं। अभी हम लोग डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में हैं, मल्टी वाइब्रेटर पढ़ेंगे, रजिस्टर पढ़ेंगे, और भी बहुत कुछ बचा हुआ है उसमें। फिर ये सभी लॉजिक गेट के सारे कॉन्सेप्ट वहां जरूरत पड़ेंगे। इसीलिए आप लोग को मेरे तरफ से होमवर्क है कि जितने भी लॉजिक गेट मैंने पढ़ा, पढ़ाया है, AND gate, NAND gate, NOR gate, XOR gate, NOT gate, सभी गेट का आप लोग आउटपुट अच्छे से याद रखेंगे, लॉजिकल सिंबल याद रखेंगे और साथ ही साथ ट्रूथ टेबल का कंडीशन भी याद रखेंगे। तो आपको क्लास का डे बाई जो है ना रिवीजन प्रॉपरली करते रहना है, राइट। और जितने पर डे का टॉपिक या चैप्टर कंप्लीट हो, होते जा रहे हैं, इसका एक प्रॉपर अपने से हैंड रिटन नोट्स भी बनाते चलिए, ताकि आपको क्लियरली अच्छे से लास्ट मोमेंट में रिवीजन करने में बहुत हेल्प होगा, राइट। समझ में आ गया? तो रखते हैं आज की इस क्लास में बस, बस इतना ही। मिलेंगे हम लोग फिर नेक्स्ट क्लास में, कल ही, कल मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।